KGF यानी कोलार गोल्ड फील्ड। कहा जाता है कि लोग यहाँ हाथों से खोदकर सोना निकाल लेते थे। यही कहानी भारत आए ब्रिटिश सरकार के लेफ्टिनेंट जॉन वारेन ने भी सुनी थी। वो बड़ा उत्सुक था कि लोग कैसे हाथों से खोदकर सोना निकाल लेते हैं। उसने गांवों का दौरा किया और गांव वालों से कहा कि जो इस खदान से सोना निकाल कर दिखाएगा उसे इनाम दिया जाएगा। इनाम पाने की लालच में ग्रामीण लेफ्टिनेंट वारेन के सामने मिट्टी से भरी एक बैलगाड़ी लेकर आए। जब गांव वालों ने वारेन के सामने मिट्टी को पानी से धोना शुरू किया तो वाकई में उसमें से सोना निकला। इसके बाद से तो KGF ब्रिटिश साम्राज्य की सत्ता का धुरी बन गया। यहाँ इतना विकास हुआ कि इसे मिनी इंग्लैंड कहा जाने लगा। कभी ब्रिटिश साम्राज्य की सत्ता का धुरी रहा कोलार गोल्ड फील्ड आज खंडहर में तब्दील हो गया है। कभी सोना उगलने वाला KGF आज अतीत की कहानी बनकर रह गया है। नमस्कार, मैं उपेंद्र कुमार। SIYASAT में आज बात उसी KGF की जहां कभी तीस हजार से ज़्यादा मजदूर काम करते थे। यहां से भारत का कभी नब्बे फीसदी सोना निकाला जाता था। लेकिन कहानी को आगे बढ़ाने से पहले एक अपील है, अगर आपको SIYASAT की मेरी कहानियां अच्छी लगती हैं तो आप क्विंट मेंबर बनिए और हमें सपोर्ट कीजिए। इसके कई फायदे भी हैं जिन्हें आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। अठारह सौ इकहत्तर KGF के बनने की असली कहानी इसी साल से शुरू होती है। लेफ्टिनेंट जॉन वारेन ने 1804 से 1860 के बीच सोना निकालने की बहुत कोशिश की थी, लेकिन वह सफल नहीं रहे। इसमें कई लोगों ने अपनी जान भी गंवाई, जिसके बाद यहाँ खुदाई पर रोक लगा दी गई। उसी समय जॉन वारेन ने एशियाटिक जर्नल में KGF को लेकर एक लेख लिखा था। वही लेख ब्रिटिश सैनिक माइकल फिट्जगेराल्ड लेवली के हाथ लगा। जब वो भारत आए तो इसे लेकर वो काफ़ी उत्साहित थे। उन्होंने बेंगलुरु में रहने का फैसला किया। लेवली ने 1871 में बैलगाड़ी से करीब 100 किलोमीटर तक का सफ़र तय किया। सफ़र के दौरान लेवली ने खनन की जगहों की पहचान की और सोने के भंडार वाली जगहों को खोजने में सफल रहे। The Quint में KGF के इतिहास पर एक लेख है जिसमें बताया गया है कि लेवली ने इस पर दो साल रिसर्च किया। दो साल बाद 1873 में ब्रिटिश सरकार ने मैसूर के महाराज से कोलार में खनन करने का लाइसेंस मांगा। 2 फरवरी 1875 में लेवली को खनन करने का लाइसेंस मिला, लेकिन माइकल लेवली के पास उतना पैसा नहीं था कि वो खुदाई का काम करवा सकें। लिहाजा उसने इन्वेस्टर ढूंढे और खनन का काम जॉन टेलर और सन्स के हाथों में दिया गया। ये एक बड़ी ब्रिटिश कंपनी थी। पहले कुछ सालों तक लेवली का काफ़ी समय पैसा जुटाने और लोगों को काम करने के लिए तैयार करने में गुजरा। काफ़ी मुश्किलों के बाद KGF से सोना निकालने का काम आखिरकार शुरू हो गया। 1880 के दशक में माइनिंग ऑपरेशन बेहद कठिन था क्योंकि लाइट की बहुत बड़ी समस्या थी। KGF की खानों में पहले रोशनी का इंतजाम मशालों और मिट्टी के तेल से जलने वाले लालटेन से होता था। माइंस में जाने के लिए शार्प हुआ करते थे जिसमें लकड़ी की बीम से सपोर्ट किया जाता था।
इसके बावजूद यहाँ पर कभी-कभी हादसे हो जाया करते थे। एक अनुमान के मुताबिक 120 साल के ऑपरेशन में यहाँ करीब 6000 लोगों ने जान गंवाई। कोलार गोल्ड फील्ड में लाइट की कमी को पूरा करने के लिए कोलार से 130 किलोमीटर की दूरी पर कावेरी बिजली केंद्र बनाया गया। ये पावर प्लांट एशिया का दूसरा और भारत का पहला बिजली केंद्र था। बिजली मिलने के बाद कोलार गोल्ड फील्ड का काम दोगुना हो गया। इस केंद्र का निर्माण कर्नाटक के मांड्या जिले के शिवन समुद्र में किया गया। सोने की खदान के चलते बेंगलुरु और मैसूर की बजाय KGF को प्राथमिकता मिलने लगी। KGF भारत का सबसे पहला वो शहर था जहां बिजली पूरी तरह से पहुंच गई। बिजली पहुंचने के बाद KGF में सोने की खुदाई बढ़ा दी गई। वहां तेजी से खुदाई बढ़ाने के लिए प्रकाश का बंदोबस्त करके कई मशीनों को काम में लगाया गया। इसका नतीजा हुआ कि 1902 आते आते KGF भारत का पंचानवे फीसदी सोना निकालने लगा। हाल ये हुआ कि 1905 में सोने की खुदाई के मामले में भारत दुनिया में छठे स्थान पर पहुंच गया। KGF में सोना मिलने के बाद वहां की सूरत ही बदल गई। उस समय की ब्रिटिश सरकार के अधिकारी और इंजीनियर वहां अपने घर बनाने लगे। लोगों को वहां का माहौल बहुत पसंद आने लगा क्योंकि वो जगह ठंडी थी। वहां जिस तरह से ब्रिटिश अंदाज में घरों का निर्माण हुआ, उससे लगता था कि वो मानो इंग्लैंड ही है। डेक्कन हेराल्ड के अनुसार इसी के चलते KGF को छोटा इंग्लैंड कहा जाता था। लेकिन जो लोग माइन में काम करते थे उनके लिए हालात इंग्लैंड जैसा नहीं थे। वो कूली लेन में रहते थे जहां पर सुविधाएं कम थी। एक ही शेड में कई परिवार रहते थे और उनका जीवन बेहद कठिन था। ये जगह चूहों के हमले के लिए प्रसिद्ध थी। बताया जाता है कि यहाँ रहने वाले श्रमिकों ने एक साल में करीब पचास हजार चूहे मार दिए थे। 1930 में कोलार गोल्ड फील्ड में करीब तीस हजार मजदूर काम करते थे। KGF में जब सोने के भंडार में कमी होने लगी तब कामगार भी कोलार छोड़कर जाने लगे। हालांकि KGF पर आज़ादी तक अंग्रेज़ों का कब्जा रहा, लेकिन आज़ादी के बाद 1956 में केंद्र सरकार ने कंट्रोल अपने हाथ में लेने का फैसला किया। वहीं ज़्यादातर खदानों का स्वामित्व राज्य सरकारों को सौंप दिया गया। 1970 में भारत सरकार की Bharat gold mines limited company ने वहां काम करना शुरू किया। शुरुआती सफलता मिलने के बाद कंपनी का फायदा दिनों दिन कम होता गया। उन्नीस सौ उनासी के बाद तो ऐसी स्थिति हो गई कि कंपनी के पास अपने मजदूरों को देने के लिए पैसे नहीं बचे। भारत के 90 फीसदी सोने की खुदाई करने वाली KGF का प्रदर्शन 80 के दशक के दौरान खराब होता चला गया। उसी वक्त कई कर्मचारियों को बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। साथ ही कंपनी का नुकसान भी बढ़ता जा रहा था। एक समय ऐसा आया जब वहां से सोना निकालने में जितना पैसा लग रहा था वो हासिल सोने की कीमत से भी ज़्यादा हो गया था। इसके चलते 2001 में Bharat gold mines limited company ने वहां सोने की खुदाई बंद करने का निर्णय लिया। KGF में 121 सालों से भी अधिक समय तक खनन का काम चलता रहा, लेकिन साल 2001 में यहाँ खुदाई बंद कर दी गई। वहाँ खुदाई हुए 20 से ज़्यादा साल का वक्त गुजर गया है। KGF अतीत की कहानी बन चुका है और बढ़ते समय के साथ-साथ वह खंडहर में तब्दील हो गया है।
ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और SIYASAT का अगला एपिसोड किस पर होना चाहिए ये भी सुझाव दें। आपसे SIYASAT का कोई एपिसोड छूट ना जाए इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। अगर आप इस कहानी का पॉडकास्ट सुनना चाहते हैं तो आप Quint Hindi के पॉडकास्ट सेक्शन में जाकर सुन सकते हैं। फिर मिलते हैं एक नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।